Hi everybody, welcome to PracticeMock. So कल हमने देखा कि IFSCA grade A की एप्लीकेशन की डेट वो एक्सटेंड हुई है और अब काफ़ी टाइम मिल रहा है लोगों को कि वो इसके लिए अप्लाई कर पाएँ। स्पेशली फॉर those जिन्होंने लास्ट टाइम अप्लाई नहीं किया था, तो उनको भी अब टाइम मिल गया है थोड़ा सोचने का कि IFSCA grade A के लिए अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं। अब कल मैंने ब्रीफली कुछ रीजंस बताए थे जिसकी वजह से ये डेट एक्सटेंड हुई होगी। हो सकता है ये एंटायरली रॉन्ग हो, मैं ये क्लेम नहीं कर रहा कि यही रीजंस हुए होंगे, कुछ और भी हो सकता है। बट जो मैंने आपको बताई थी बात एक कि नंबर ऑफ़ रजिस्ट्रेशंस वो अराउंड 14.5 या फिर 15K के आसपास था। एंड अगर हम फाइनल बात करें कि कितने लोगों ने out of those who have registered कितने लोगों ने फॉर्म को कंप्लीट किया, तो ये नंबर आ रहा था अराउंड 10.5 या फिर 11K के आसपास। अब टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं 15, तो जैसे हमने कल डिस्कस किया था थोड़ा सा कि हो सकता है नंबर ऑफ एप्लीकेशंस कम रहे हों, इसके लिए शायद डेट को एक्सटेंड करने की बात हुई हो। वहाँ कुछ लोगों ने मैसेज किया कि सर नंबर ऑफ सीट्स का या फिर नंबर ऑफ एप्लीकेशंस का डेट के एक्सटेंड होने से क्या रिलेशन है, क्योंकि वो नंबर ऑफ सीट्स बीच में भी बढ़ा सकते हैं बिना डेट को एक्सटेंड किए। ये बात हम इसको बोल सकते हैं पार्टली सही है, पार्टली इनकरेक्ट क्यों है वो मैं आपको ऐसे थोड़ा सा आप सोच के देखो कि अगर नंबर ऑफ सीट्स बहुत कम है तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग नंबर ऑफ सीट्स को देख के ही डिसाइड कर लेते हैं कि मुझे फॉर्म फिल करना है या फिर नहीं। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने नंबर ऑफ सीट्स को देख के डिसाइड किया है कि वो अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि सीटें बहुत कम हैं। अब अगर थोड़ी सी भी इंक्रीज़ होती है सीट्स में तो कुछ लोग इन्फ्लुएंस होंगे एंड नंबर ऑफ फॉर्म्स जो है वो बढ़ता ही बढ़ता है। तो जो फर्स्ट टाइम डेट को एक्सटेंड किया गया था उसके बाद आपने देखा कि बहुत सारे फॉर्म्स फिल किए गए थे। लाइकवाइज अगर मान लो 2-3 सीट्स या फिर 5 सीट्स अगर बढ़ जाए, जो कि 5 बढ़ना बहुत मुश्किल है, बट फिर भी मैं आपको एग्जांपल के लिए बोल रहा हूँ कि नंबर ऑफ सीट्स अगर <clears throat> थोड़े से और बढ़ जाएँ तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि एप्लीकेशंस भी बढ़ेंगे, राइट। तो ये सब कुछ रीजंस हो सकते हैं, लेकिन इसके बियॉन्ड फिर क्या, इसके बाद क्या करें, क्योंकि अभी भी काफ़ी टाइम है। अगर आप ऐसे देखो तो जो डेट फॉर्म भरने की डेट थी, जैसे आपने यहाँ पे नोटिस किया होगा कि लास्ट डेट जो है अप्लाई करने का वो है 14 जून, राइट। सो 14 जून है लास्ट डेट, मतलब काफ़ी टाइम है अभी भी, अराउंड 1 मंथ या फिर ऐसे बोल लो कि 26-27 डेज हैं अभी। तो फिर इसके आगे कैसे प्लान करें, क्योंकि बहुत सारे टॉपिक्स हैं इसमें। अगर आप ऐसे देखो तो सेबी और RBI ये दोनों को आप मर्ज कर दो, उसके बाद भी कुछ टॉपिक्स बच जाते हैं जो कि इन दोनों में नहीं है। जैसे कि आपको पेंशन के बारे में रीड करना है। अब RBI में जो क्वेश्चंस आते हैं वो हो सकता है किसी पेंशन सेक्टर के स्कीम के ऊपर क्वेश्चन आ जाए।
बट पेंशन फंड्स से रिलेटेड कुछ एकदम डीप में पूछा जाए या फिर उसके कॉन्सेप्ट पूछे जाए, वो आरबीआई में नहीं होता है, लेकिन IFSCA में हो सकता है। लाइकवाइज इसमें IFSCA act है फेज़ 2 में, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको एडिशनली यहाँ पे रीड करनी पड़ेगी, लेकिन उसके लिए फिर टाइम भी है। तो एक एक करके देख रहे हैं हम कि अगर हम फेज़ 1 की बात करें तो फेज़ 1 में जो पेपर 1 होगा वो आपका मोर और लेस सेबी के पैटर्न पे ही होने वाला है। बस कुछ एडिशनल क्वेश्चंस आप जीए में वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हो सकता है गिफ्ट सिटी या फिर ओवरऑल IFSC से रिलेटेड हो, या फिर IFSC ने जो जो पिछले बहुत सारे मंथ्स में जो इनिशिएटिव्स लिए हैं, जैसे कि मई मंथ की बात करें तो मई मंथ में REC limited और इरेडा, इन दोनों ने अपने IFSC unit को एस्टैब्लिश किया है इन the gift city. तो ये सब क्वेश्चंस जो हैं वो जीए में पूछे जा सकते हैं थोड़े ज़्यादा, जो कि सेबी में यूजुअली गिफ्ट सिटी से या IFSC से उतना ज़्यादा नहीं होता। वो कैपिटल मार्केट पे फोकस्ड रहते हैं। सो पेपर 2 के सब्जेक्ट्स को हम कैसे आप अगर देखो लिस्ट उसकी, तो लिस्ट में कई सारे टॉपिक्स हैं, तो उनको फिर अप्रोच कैसे किया जाए। जैसे अगर मैं रीड करके बताऊं आपको तो यहाँ पे आता है multiple choice questions on general knowledge. अब ये सोचो पेपर 2 का टॉपिक है, अब इन्होंने ये लिख दिया तो ये लिटरली कुछ भी पूछ सकते हैं फिर, क्योंकि जीके में सब कुछ आ जाता है। उसके बाद current events of national and international importance, again ये सब यूजुअली जीए का पार्ट होना चाहिए, बट ये पूछा जाने वाला है पेपर 2 में, तो आप समझ सकते हो कि आपको किस लेवल पे चीज़ें कवर करनी है, क्योंकि ये फिर आपसे आप कुछ भी पूछ सकते हैं। यहाँ पे ये भी नहीं लिखा कि जीके में भी स्पेशली फिनेंशियल सेक्टर या फिर इकोनॉमी, फिनेंस, ये सब चीज़ों पे इनका फोकस रहने वाला होगा, ये भी इन्होंने नहीं लिखा है यहाँ पे। उसके बाद है इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट। अब ये पार्ट ऐसा है जो आपके आरबीआई से या इवन नाबार्ड से भी काफ़ी कॉमन है। उसके बाद है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में ही बाकी सारी चीज़ें आ गई, जैसे पॉवर्टी हो, इंक्लूजन हो, ये सब। उसके बाद है कॉमर्स, तो अकाउंट्स का पोर्शन ये आपके सेबी के पोर्शन से मैच करता है। आरबीआई में भी अकाउंट्स का पोर्शन ऐड किया गया था, लेकिन आरबीआई का जो अकाउंट्स का सिलेबस है वो उतना वास्ट नहीं है जितना जितना सेबी का है। उसके बाद मैनेजमेंट जो आरबीआई सेबी दोनों में आता है। फिर है फिनेंस एंड कॉस्टिंग। उसके बाद इंडियन इकोनॉमी। अब इंडियन इकोनॉमी में अगेन इसको स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से रीड करें या फिर जो न्यूज़ में आ रही हैं चीज़ें उसको रीड करें, तो ये भी आपको कंफ्यूजन हो सकती है थोड़ी। बट अगर आप इंडियन इकोनॉमी की बात करो तो I mean economics और इंडियन इकोनॉमी ये दोनों का नेचर अलग अलग हो जाएगा। इकोनॉमिक्स में आपको मोस्टली थ्योरेटिकल चीज़ें पढ़नी है और वो पार्ट होगा आपके लार्जली वो पार्ट होगा आपके पेपर 2 का।
सॉरी, सो इंडियन इकोनॉमी में और इकोनॉमिक्स में डिफरेंस ये हो जाएगा कि इकोनॉमिक्स आपका मोस्टली थ्योरेटिकल रहने वाला है, जिसमें माइक्रो से रिलेटेड चीज़ें पूछी जाएंगी। तो अगर हम बात करें लॉ ऑफ डिमांड, ये सब चीज़ें जो होंगी वो आती हैं इकोनॉमिक्स में। अब इंडियन इकोनॉमी में क्या क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं, जैसे अभी रिसेंटली PLFS सर्वे, ठीक है, ये आया, सो इसके बारे में पूछा जा सकता है। अब इससे रिलेटेड कुछ भी है तो वो आपको पता होना चाहिए। लाइकवाइज जितनी भी आप ऐसे देख लो तो जितने भी हमारे इंडाइसेस होते हैं, WPI हो गया, CPI हो गया, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। इंडियन इकोनॉमी के कॉन्टेक्स्ट में जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं वो आपको आना चाहिए। तो ये आपके RBI का पार्ट बनेगा। और सेबी में ये सब GA में पूछा जा सकता है कि अगर हम रिसेंट न्यूज़ से लिंक करें उसको, तो वो सब GA का पार्ट बनता है मोस्टली, लेकिन उसका स्टैटिक फिर आपके पेपर 2 में आ सकता है, क्योंकि ये सब इकोनॉमिक्स में भी पढ़ी जाती हैं चीज़ें। सो इनमें बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं, जैसे हम बात करें ग्लोबल इकोनॉमी की। अब ग्लोबल इकोनॉमी के नाम से आपको सेबी में कुछ नहीं दिखेगा, हो सकता है GA में कुछ पूछ दे, बट पेपर 2 की बात करें तो पेपर 2 में कुछ नहीं आता है ऐसा। तो IFSC में हम इसको किस तरीके से कवर करेंगे, तो ग्लोबल इकोनॉमी में जैसे अगर आप मई मंथ की बात करो तो मई मंथ में एक न्यूज़ आई थी अबाउट अटीगा, ठीक है, इसको आप थोड़ा सर्च करना क्या है, ये इंडिया और आसियान इसके ट्रेड नेगोशिएशन से रिलेटेड है। इसकी एक मीटिंग इसी साल फरवरी में भी हुई थी और नेक्स्ट मीटिंग इसकी इस महीने मई में हुई है। सो ऐसी ऐसी जो न्यूज़ आर्टिकल्स हैं वो आपको अच्छे से देखना होता है। अब अगर आप RBI के सिलेबस को रिकॉल करो तो RBI में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस या फिर रीजनल इकोनॉमिक कोऑपरेशन, ये सब सिलेबस का पार्ट है, तो वहाँ से ये लिंक हो जाएगा। बट सेबी में ऐसा कुछ नहीं है। तो मेरा पॉइंट ये था कि आपको थोड़ा पढ़ने का तरीका वो एडजस्ट करना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको किसी कोर्स की रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, क्योंकि अगर आपने सेबी या फिर RBI का कोई कोर्स ले रखा है तो बहुत सारा पार्ट आपका वहाँ से कवर हो जाएगा। जो एडिशनल चीज़ें हैं वो आपको खुद से करनी पड़ेगी। तो अब आप ये देखो कि जो पार्ट आपको खुद से कवर करना पड़ रहा है, क्या आपके पास उतना टाइम है? अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो शायद बहुत मुश्किल है, तो उस केस में आप ये फॉर्म फिल ना करो तो भी चल सकता है। लेकिन अगर आप फुल टाइम स्टडी कर रहे हैं और सपोज़ कि आपका नाबार्ड नहीं है, आपका सिर्फ RBI और सेबी था, तो उस केस में मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि ये एग्ज़ाम आप दो। देखो सिलेक्शन ना हो वो अलग बात है, सीटें बहुत कम है I know, लेकिन आप इसको ऐसे सोच के देखो कि इसके थ्रू, क्योंकि IFSC का एग्ज़ाम ही सबसे पहले होना है, फॉर्म इसी का सबसे पहले आया है। सेबी के बारे में ज़रूर नोटिफाई किया गया था पहले, बट वो शॉर्ट नोटिफिकेशन थी, उसमें यहाँ तक नहीं पता कि सीटें कितनी हैं।
और एप्लीकेशन कब स्टार्ट होगी ये तो अभी किसी को नहीं पता। जून में जब जनरल इलेक्शंस के रिजल्ट आते हैं उसके बाद से हो सकता है स्टार्ट हो जाए, बट अभी के लिए IFSC का हमें पता है कि टोटल सीट्स कितनी है, फॉर्म एक्सटेंड हुआ है वो भी हमें पता है कि कब लास्ट डेट है। तो ये सब पब्लिक डोमेन पे इंफॉर्मेशन जो है वो IFSC के बारे में ज़्यादा है। तो ये एग्ज़ाम सबसे पहले होगा मोस्ट लाइकली। सो अगर आपके पास टाइम है और आप सिर्फ RBI और सेबी की प्रिपरेशन कर रहे थे तो मेरे हिसाब से आपको IFSC का भी करना होगा। एंड ये मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ, इसलिए नहीं कि हमें अपने मॉक्स बिकवाने हैं, इसलिए आप थोड़ा खुद से सोच के देखना। अगर आपने ये सोच लिया, टारगेट बना लिया कि मुझे इसकी भी प्रिपरेशन करनी है, तो बहुत सारे टॉपिक्स की आप थोड़ा सा वहाँ पे हेड स्टार्ट ले सकते हो। हो सकता है आप पिछले 2, 3, 4 महीने से पढ़ाई कर रहे होगे, बट अब आपको एक एग्ज़ाम का टारगेट मिल गया तो अब आपकी पढ़ाई थोड़ी स्पीड अप हो जाएगी। एग्ज़ाम में रिजल्ट कुछ भी आता हो कोई बात नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा कि इसके लिए आपको अलग से कोर्स लेने की ज़रूरत है, आप इसको खुद से करो, खुद से देखो। बट ये ज़रूर होगा कि आपका फिनांस, उसके बाद इकोनॉमी, और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं इसमें जो कि आपको RBI में हेल्प करेंगे, एंड बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो सेबी में हेल्प करेंगे, जैसे अकाउंट्स हो गया, कॉस्टिंग है, तो ये सब आपको सेबी में काफ़ी काम आने वाला है। सो IFSCA को आप यूज़ करो कि आपकी पढ़ाई स्पीडअप हो पाए। एंड इसके जो फेज़ 2 का सिलेबस है उसमें से बहुत सारा पार्ट अगेन आपके RBI में भी काम आएगा। जैसे जून में जब रिजल्ट्स आते हैं इलेक्शंस के, तो हो सकता है कि उसके तुरंत, जब कैबिनेट की फॉर्मेशन हो जाए तो उसके 1 या 2 हफ्ते के अंदर ही हो सकता है कि यूनियन बजट फिर से आ जाए। क्योंकि आप रिकॉल करो तो फरवरी में जो आया था वो हमारा इंटरिम बजट था, वो फुल बजट नहीं था। और उस समय भी गवर्नमेंट ने बोला था कि जैसे ही सरकार बनती है तो तुरंत हम फुल बजट वो हम लेके आ जाएंगे। तो वो जब आ जाएगा तो उसी के आसपास, यानी अगर मान लो जून में सरकार बनती है तो आप मान के चलो कि जून एंड तक या फिर जुलाई फर्स्ट वीक में यूनियन बजट आने के चांसेस बहुत हैं, बहुत ज़्यादा है। अब ये आपका RBI में भी काम आएगा बहुत ज़्यादा। अब अगर उस समय आपका ये एग्ज़ाम रहे IFSCA का, मान लो कि जुलाई मिड में एग्ज़ाम हो, जुलाई मिड में होने के चांसेस ज़्यादा है, तो अगर जुलाई मिड में IFSCA होता है तो आप इस वजह से यूनियन बजट और इकोनॉमिक सर्वे अगर आता है तो, वैसे सर्वे के आने के चांसेस बहुत कम है, बट फिर भी आप उस समय तक काफ़ी चीज़ें पढ़ चुके होंगे और बजट इस एग्ज़ाम की वजह से आपको जल्दी से कवर करना पड़ेगा। उसके अलावा क्योंकि फेज़ 2 हो चाहे फेज़ 1 हो, IFSCA में आपको बहुत सारा पार्ट ऐसा भी मिलेगा जो कि डायरेक्टली PIB से आता हो। तो जैसे यहाँ पे सिलेबस में जो लिखा है इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, तो PIB के आर्टिकल्स इसमें काफ़ी काम आएंगे आपको। तो अगर इस एग्जाम के लिए आप रेगुलरली PIB को फॉलो कर रहे हैं तो सोचो कि ये आपको कितना काम आएगा RBI में।
सो अगेन मैं इसको थोड़ा सा रैप अप करता हूँ ये बोल के कि जो वर्किंग एस्पिरेंट्स हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बचता, उनके लिए इस एग्ज़ाम को टारगेट करना थोड़ा मुश्किल है, आपको टाइम नहीं मिल पाएगा एक्स्ट्रा। लेकिन जो फुल डेडिकेटेड होके RBI और सेबी के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से उनको इस एग्ज़ाम के बारे में भी सीरियसली सोचना चाहिए, क्योंकि इससे आपका आगे का काम काफ़ी आसान होगा। एंड जो चीज़ें एक्स्ट्रा हैं वो आप सोच के देखो कितनी ज़्यादा हैं। जैसे IFSCA act की हम बात करें तो टोटल अगर आप एक्ट की PDF को देखो तो ये PDF hardly 17-18 pages की है। ऐसा नहीं है कि आपको सारे पेज पे हर वर्ड को अच्छे से रीड करना है। आप PDF की प्रिंट आउट निकालो, जो उसके सैलिएंट फीचर्स हैं उसको आप हाईलाइट करो, आप इसको 2-3 बार देखोगे ये आपको ऐसे ही याद हो जाएगा। इसको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए हो सकता है कि आपको कुछ रूल्स भी देखने पड़ेंगे, क्योंकि IFSCA act को सपोर्ट करने के लिए कुछ सेट ऑफ रूल्स भी बने हुए हैं, जैसे कि यहाँ पे कंपनीज एक्ट में होता है, तो वो रूल्स आपको थोड़ा सा देखना रहेगा। फिर भी अगर मैं बोलूँ तो ये पूरा अगर आप हर दिन 2-2 घंटे दे रहे हो तो ये मुश्किल से 5 या 6 दिन का काम है। मैं सिर्फ IFSCA act की बात कर रहा हूँ। सो 5-6 दिन देने से ये पार्ट भी आपका हो जाएगा। सो थोड़ा सोच के देखना, अगर ये फिजिबल है, अगर आपको लग रहा है कि आप टाइम निकाल पाओगे तो इसके लिए आप ज़रूर से कोशिश करो। अगर आपने ढंग से, चलो ठीक है IFSCA act को छोड़ दो, या फिर जो और एडिशनल पार्ट्स हैं जैसे कि गिफ्ट सिटी हो गया, इसको अगर आपने छोड़ भी दिया तो एटलीस्ट जो पार्ट सेबी और RBI से कॉमन है, आप ये सोच के जाओ कि मुझे उसको पहले बहुत अच्छे से करना है। अगर IFSCA के एग्ज़ाम तक ये सारे पार्ट्स आपके हो गए तो आप सोच के देखो कि ये कितना एडवांटेज आपको देगा सेबी में और RBI में। फिर उस बात से एग्ज़ाम, IFSCA exam के बाद से और सेबी के एग्ज़ाम तक जो ड्यूरेशन रहेगा उसमें आपको सिर्फ रिवाइज ही करना रहेगा। तो ये एग्ज़ाम आपके आगे का काम बहुत आसान कर देता है। तो एक बार अच्छे से सोचना, और अगर लगे कि आप इसके लिए टाइम निकाल पाओगे थोड़ा सा, तो आप टाइम निकालो और इसके लिए पढ़ना स्टार्ट कर दो। Thanks for watching.